नमस्कार, आप देख रहे हैं मनी गुरु, मैं हूँ पल्लवी अरुण वर्मा। अगर आप देश के बाहर नौकरी करने का मन बना रहे हैं या फिर आपका कोई जानने वाला, कोई रिश्तेदार NRI है, तो आपके लिए मौजूदा टैक्स नियमों की जानकारी होना बेहद जरूरी है। देश के बाहर होने वाली कमाई पर टैक्स लगेगा या नहीं, इसे जानने के लिए हमने आज इनवाइट किया है SEBI registered investment advisor mister Harsh Rungta को। सर, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि NRIs के लिए यानी अप्रवासी भारतीयों के लिए हाल में सीबीडीटी का एक सर्कुलर आया है और इसमें कुछ सफाई दी गई है NRI account से जुड़ी हुई।
Thank you.
आखिर ये मामला क्या था, कैसे ये बात शुरू हुई और कोलकाता ट्रिब्यूनल तक कैसे पहुँची?
तो ये थोड़ा सा इसका मैं संदर्भ आपको समझा दूँ कि आ, हमारे यहाँ कई लोग जो हैं शिप्स पर काम करते हैं, मर्चेंट नेवी में काम करते हैं, आ, जो कि साल में एक सौ बयासी दिनों से ज़्यादा बाहर रहते हैं शिप्स पर।
हम्म।
आ, तो ये बेसिकली NRI होते हैं, लेकिन इनका कोई दूसरा देश नहीं होता।
हम्म।
शिप्स पे रहते हैं, शिप्स का काम ख़त्म करके फिर अपने वतन लौट आते हैं। अब ये लोग टिपिकली इनकी जो इनके जो एम्प्लॉयर्स होते हैं फॉरेन शिपिंग लाइंस होती हैं, ये एनआरआईज होते हैं, और इनके जो एम्प्लॉयर्स होते हैं इनको ये कहते हैं कि आप जो भी हमारी सैलरी है ये आप हमारे भारतीय NRE account में, जो हमने बैंकों में, इंडियन बैंक्स में हमने जो NRE अकाउंट्स खोल रखे हैं, आप वहाँ पर रेमिट कर दीजिए, because ये और कोई देश के रहवासी नहीं है दूसरे अप्रवासी भारतीयों की तरह। अब कई सालों से ये चल रहा है, आज की बात नहीं है, और ये उनको मान रहे हैं कि ये टैक्स फ्री है, because tax का ढांचा ऐसे है कि जो सब, जो इनकम अप्रवासी भारतीयों ने भारत के बाहर कमाई हो उस पर भारत पर टैक्स नहीं लगता। दो ही सूरतों में अप्रवासी भारतीयों को भारत में टैक्स देना होता है। एक, या तो वो इनकम भारत से कमाई हो तो उस पर टैक्स लग सकता है, या दूसरा वो इनकम चाहे कमाई उन्होंने बाहर हो, अगर वो भारत में रिसीव कर रहे हैं तो भी भारत में उस पर टैक्स लग सकता है। ये जो एक सेकंड इसका लेग था जो बहुत यूज्ड नहीं है, इस लेग के चलते आ, कई थोड़े बहुत इनकम टैक्स ऑफिसर्स ने आ, एक, एक केस बनाया कि चूँकि सैलरी आपने कमाई बाहर है, that is not a problem, आपने बाहर कमाई है उसके कारण उस पर टैक्स लगेगा वो नहीं है, लेकिन चूँकि आपने रिसीव India में की है सैलरी, आपके NRE accounts in India में आपने सैलरी रिसीव करी है, इसलिए इस पे टैक्स लगेगा। ऐसे छुटपुट छुटपुट कई मामले जो थे वो इनकम टैक्स ऑफिसर्स ने शुरू किए थे। इसमें से एक और कई मामले इसमें से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अगेंस्ट में भी डिसाइड हुए, लेकिन रिसेंटली जुलाई में या जुलाई या अगस्त 2016 में कैलकटा ट्रिब्यूनल में इनकम टैक्स कैलकटा की इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल में एक डिसीजन जो है वो इनकम टैक्स पेयर के अगेंस्ट में चला गया।
हम्म। जी।
यानी कि उसकी जो भी इनकम उसने एनआरई अकाउंट में ली थी उस पर टैक्स लगाना इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल ने वाजिब पाया।
हम्म हम्म।
तो ये बहुत बड़ा धक्का था क्योंकि बहुत सालों से ये होता आ रहा है। ये सिर्फ उस एक पर्टिकुलर मर्चेंट नेवी पर्सन की बात नहीं थी, बहुत सारे लोगों को ये अफेक्ट कर रहा था, कई सालों के लिए अफेक्ट कर रहा था।
हम्म हम्म।
तो इस पे कई लोगों ने लिखा, प्रोटेस्ट करी और ट्रेड यूनियंस भी हैं इनके, उन्होंने भी प्रोटेस्ट करी। तो ये जो सीबीडीटी का अब रिसेंट सर्कुलर है ये उसका नतीजा है कि उन्होंने ये कहा है कि अगर अप्रवासी भारतीय जो कि मर्चेंट नेवी में काम करते हैं वो अगर बाहर पैसा कमा रहे हैं तो मात्र इसलिए कि वो पैसा उनके एनआरई अकाउंट में जमा हो रहा है, सिर्फ मात्र इसलिए।
जी। एक बार दर्शकों को ये जरूर बता देते हैं कि कितने प्रकार के अकाउंट्स होते हैं और आखिर ये मामला जैसे कि एक्सपर्ट ने बताया कि कैसे शुरू हुआ। तो एनआरआईज यानी कि नॉन रेसिडेंट इंडियंस, यानी जो देश के बाहर रहते हैं और वहां पर जॉब करते हैं, कमाई करते हैं, उनके पास ऑप्शंस होते हैं दो तरह के अकाउंट्स खोलने के, यानी एनआरई अकाउंट और एनआरओ अकाउंट आप खोल सकते हैं। जो डिफरेंस है दोनों अकाउंट्स में वो जानने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये दोनों ही रुपये अकाउंट्स हैं। जहां तक आपने बताया कि ये सर्कुलर आया है, क्या अब ये समझा जाए कि कंफ्यूजन पूरी तरह से खत्म हो गया है या अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो अंडरलाइंड है या फिर जिस पर सफाई आना अभी बाकी है? हर्ष?
नहीं, कंफ्यूजन खैर बहुत हद तक तो इससे काफ़ी राहत लोगों को महसूस होगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा केसेस छिटपुटी थे, कोई ऐसे बहुत सारे केसेस चल रहे हो ऐसा नहीं था, छुटपुट केसेस थे, लेकिन ये ट्रिब्यूनल का, कलकत्ता ट्रिब्यूनल का डिसीजन अगेंस्ट में आने से लोगों को बहुत डर फैल गया और इस वजह से ये जो सर्कुलर आया है वो बहुत ही राहत देता है, लेकिन अभी भी इसमें भी कंफ्यूजन है।
हम्म। ठीक है।
तो मैं बताऊं आपको कि इसके कंफ्यूजन्स क्या हैं। पहली बात तो जैसा आपने कहा कि कोई ज़रूरी नहीं है कि वो जो मर्चेंट नेवी वाले हैं वो एनआरई अकाउंट्स ही खोलें, वो एनआरओ अकाउंट्स भी खोल सकते हैं और उसमें भी पैसा मंगा सकते हैं।
हम्म।
तो ये जो सर्कुलर आया है उसके मुताबिक अगर सिर्फ एनआरई अकाउंट में आया है तो उसके वजह से टैक्सेबिलिटी नहीं होगी, पहली बात।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर ये जो मर्चेंट नेवी वाले हैं वो अगर इंडियन शिप्स पर काम करते हैं, बाहर कर रहे हैं लेकिन इंडियन शिप्स पे कर रहे हैं, तो भी ये सर्कुलर शायद उन पे लागू नहीं होगा, ऐसा विदित होता है।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म हम्म।
और थोड़ी सी लैंग्वेज कॉन्वोल्यूटेड है कि आल्दो ये उनका मतलब नहीं होगा कि NRE account in an Indian bank.
hmm. Right.
अब कई फॉरेन बैंक्स हैं जिनमें भी आप NRI account खोल सकते हैं, तो क्या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ये कह रहा है कि अगर NRE account Citi Bank India में है तो उस पर एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा और NRI account अगर स्टेट बैंक ऑफ India में है तो मिलेगा? मेरे ख्याल से ये उद्देश्य नहीं होगा, लेकिन लैंग्वेज थोड़ी कंफ्यूजिंग है। सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि ये जो चीज़ है ये सिर्फ मर्चेंट नेवी वालों पे ही लागू नहीं होती। ऐसे कई अप्रवासी भारतीय हैं जो समझिए आप अफ्रीकन कंट्रीज में काम करते हैं, रशिया में फॉर एग्जांपल काम करते हैं, जहाँ या तो फॉरेन करेंसी के कंट्रोल्स हैं या फिर बहुत इनकम टैक्स रेट्स हाई हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
ऐसे केसेस में वो जब मल्टीनेशनल कंपनीज में काम करते हैं, उन वो उनके एम्प्लॉयर्स भी डायरेक्टली उनके NRI account में पैसा भेज रहे हैं।
हम्म।
ऐसे बहुत एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़ हैं जो अप्रवासी हैं, बिल्कुल भारत में काम नहीं करते, लेकिन उनकी सैलरीज भारत के अकाउंट में क्रेडिट होती है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये रिलीफ उन्हें भी मिलना चाहिए लॉजिकली। देर इज नो, ये कोई कारण ही नहीं है कि ये रिलीफ सिर्फ मर्चेंट नेवी वालों को मिले।
हम्म। इनफैक्ट एक सवाल है यहाँ पर दिमाग में आता है और आपसे जानना भी चाहेंगे।
तो ये सारे जो कंफ्यूजन्स हैं।
आपने कहा कि ये सिर्फ सेलर्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है, बट अगर ब्रॉडर वे में समझे कि जब NRI के पास ऑप्शन है कि वो अपनी सैलरी कहाँ रिसीव करना चाहता है, साथ ही वो एनआरओ अकाउंट भी खोल सकते हैं, यानी जो ऑर्डिनरी अकाउंट है या फिर एनआरई जो हम एक्सटर्नल अकाउंट की अभी तक डिस्कशन कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो ये दिक्कत क्या थी? यानी कि अगर थोड़ा सा हम फ्लैशबैक में जाएं और जानने की कोशिश करें कि ये कहाँ से शुरू हुआ, क्या पहले स्थिति कुछ डिफरेंट थी जब कन्वर्स जो हर करेंसी हर देश की वो कन्वर्टेबल नहीं थी, क्या ऐसा कुछ मामला है, क्या इसके पीछे बैकग्राउंड है?
तो पल्लवी, ऐसा है कि आज की तारीख में ये जो अप्रवासी भारतीय हैं, इंक्लूडिंग जो ये सीमैन है, उन पे कोई ऐसा कानूनी बंधन नहीं है कि वो अपनी सैलरी को India में मंगाएं। वो अपनी सैलरी दुबई में मंगा सकते हैं, सिंगापुर में मंगा सकते हैं, और उस सूरत में वहां मंगा कर फिर अगर ये अपने अकाउंट में भेजें तो कोई सवाल ही नहीं उठता इंडियन का इनकम टैक्स उस पर लगने का। तो I think ये एक सवालिया निशान उठाता है कि ये रिसीट बेसिस पे टैक्स होना ही क्यों चाहिए, आ, क्योंकि कमाया बाहर है, आदमी बाहर का है, सिर्फ उसने India के अकाउंट में मंगा लिया इसलिए उस पर टैक्स लगता है।
हम्म।
तो ये सारा जो अगर हम इसकी हिस्ट्री को देखें तो ये सब, ये goes back to much beyond even current income tax act है, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है। इसके पहले इनकम टैक्स एक्ट अंग्रेजों का इनकम टैक्स एक्ट था, इनकम टैक्स एक्ट 1922।
हम्म।
अब उस जमाने में याद करिए कि करेंसी कन्वर्टेबल नहीं हुआ करती थी।
हम्म।
आपको ऐसा नहीं था कि आप काम बाहर करें और सैलरी कहीं भी मंगा लें, जहां काम करते थे वहीं सैलरी मिलती थी आपको, वहीं जहां उद्योग किया वहीं पैसे मिलते थे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए उस समय ऐसे कानून बनाए गए थे कि अगर जहां आपने भारत में काम किया तो भारत में टैक्स लगेगा, चाहे पैसे कहीं भी मिले, और अगर आपको पैसे भारत में मिलेंगे तो चाहे काम कहीं भी किया हो टैक्स भारत में लगेगा।
हम्म। हम्म।
वो शायद इसलिए था कि अगर पैसे भारत में मिल रहे हैं तो काम जरूर भारत में ही किया होगा, वरना भारत में वो पैसे क्यों लेगा, इसलिए शायद वो एक्ट होगा, ऐसे मुझे लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म ठीक है।
अब वो संदर्भ नहीं रहा, लेकिन ये रिसीट बेसिस पे टैक्स करने का जो लॉ है वो अभी भी है।
हम्म।
दूसरे देशों में ये लॉ चेंज हो चुका है। नॉन रेसिडेंट्स पे अगर हम सिंगापुर की बात करें तो अगर सिंगापुर से जो नॉन रेसिडेंट्स हैं उन्होंने अगर अकाउंट सिंगापुर में खोलते हैं और इनकम बाहर की है तो उस पर सिंगापुर में टैक्स नहीं लगता।
हम्म। हम्म हम्म ठीक है।
ऐसे कई देशों में ये कानून है।
हम्म हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से ये कानून भारत में आना भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म। तो काफी कुछ ऐसा है जिसको अभी वर्कआउट करने की जरूरत है, सफाई आने की जरूरत है। लेकिन यहाँ पर दो बातें हैं, एक तो वो रकम जो आपने विदेश में कमाई और आपने भारत में रिसीव की, और दूसरी आप रहते विदेश में हैं लेकिन क्योंकि आप नॉन रेसिडेंट इंडियन हैं, अगर भारत में भी किसी रेंट के जरिए या फिर किसी और तरीके से आपको कोई रकम मिल रही है, आ, उस रकम पर क्या कोई टैक्स होता है, ये भी आपसे जानना चाहेंगे मिस्टर रुंगटा।
जी बिल्कुल, जैसे मैंने कहा कि दो तरीके की इनकम है, एक जो आपने भारत से कमाई, एक जो भारत के बाहर कमाई। तो जहां तक अप्रवासी लोगों का सवाल है, जो इनकम भारत से कमाई, जैसे आपने कहा उनका अगर मकान है उसको भाड़े पे दे रखा है तो वो भाड़ा India से मिल रहा है उनको, और जो असेट है वो India में है। अगर उस असेट को बेचते हैं तो उस पर जो कैपिटल गेन्स होता है या जो भाड़ा है, या अगर कोई चीज़ उन्होंने और कोई टाइप की इनकम India में हो तो उस सभी पे टैक्स India में लगेगा।
हम्म।
एकदम नॉर्मल जैसे रेसिडेंट्स के लगता है वैसे ही उनको भी टैक्स का रिटर्न्स फाइल करना होगा। अगर टैक्सेबल ढाई लाख के ऊपर है तो उन्हें भी जो है रिटर्न्स फ़ाइल करने होंगे। सिर्फ़ एक ही डिफरेंस है कि अगर वो नॉन रेसिडेंट हैं तो ये ऑलमोस्ट निश्चिंत है कि उनका टीडीएस बहुत हैवी होगा।
ठीक है।
तो ऑब्वियस है कि उन्हें रिटर्न फ़ाइल करना होगा even though taxable return taxable income नहीं है, क्योंकि नहीं तो वो टीडीएस का रिफंड नहीं मिल पाएगा उनको।
हम्म। ठीक है। हम्म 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 हम्म।
तो जो इनकम भारत में कमाई उस पर भारत में टैक्स देना होगा, जो इनकम भारत के बाहर कमाई उस पर टैक्स नहीं देना होगा।
हम्म। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ क्लैरिफिकेशन जरूर यहाँ पर आई है सीबीडीटी की तरफ से और उसको बारीकी से समझाया भी है एक्सपर्ट ने।